देखे जो बात मैं बोलता हूँ, साक्षव सबूत के आधार पे बोलता हूँ, हम छूट नहीं बोलते राजनीत में, जो कहना होता एदम धाड़त से सामने कह देते हैं, हमने एक बयान मानी नेता जी का हमने सुना था, हमारे मानी नेता जी ने एक बयान दिया था, कि मैंने मुख्यमंत्री अखिलेश जी को अपने बेटे को बनाया, और ये हमारा नहीं हुआ, और अपने चाचा को मंत्री पस से हटा दिया, ये किसी का नहीं हो सकता है, मानी मुलाईम सिंग यादव जी ने इस बात को माईक पे बोला है, और मुझे तो आश्चर हुआ उस बयान को सुनकरके, पिता जी ने इस बात को कहा कि, ये जब हमारा नहीं हुआ, अपने चाचा का नहीं हुआ, तो ये देश में किसी का नहीं हो सकता है, ये बात मानी नेता जी ने बहुत सोच समझ के कही थी कि क्योंकि उनके बयान में बहुत बड़ा दम है उनके बयान को जब हम देखते हैं सुनते हैं तो मुझे भी आश्चर होता है कि बताईए इस तरह का जब पिता जी ने ये बात कही तो मुझे आश्यर लगा एक यह वयान है कि हम जूट नहीं बोलते हम चुकि ये बात उस समय उन्होंने कही थी जब पीता जी को नकार करके उन्होंने तरह से नजर बंद करके उन्होंने राष्टिय अदरज बना था उस समय इन्होंने इस बात को का कि जब वो हमारी बात नहीं माना जब हमारा नहीं हुआ हमने मुख्य मंतरी बनाया और चाचा को मंतरी पस से हटा दिया तो वो देश में किसी का नहीं हो सकता है भरुसा करने लाइक नहीं है यह माने नेता मुलायम सिंग यादव जी ने कही थे देखे राजनीत में कब नेता कहां चला जा कोई ठीक नहीं भीया, ओपेन बाद बता रहा हूं, हर आदमी अपना भविष्ट टोल रहा है, अब आज के तारीख में लंबे समय तक उत्तर प्रदेश में भविष्य है, चाए सपा हो, चाए बसपा हो, चाए कांग्रेस हो, अकेले अकेले कोई भविष्य नहीं है, यह पतन की और जा रहे हैं, इत्ते हैं आपने देखा नहीं, विधान सभा के अंदर, दो घंटे बारह मिनट में 27 बार, मानी मुख्य मंत्री योगी आदीत ना जी ने, शुपाल जी से कहा कि जल्दी आ जाओ, उधर से इधर, नहीं तो बाद में कुछ नहीं पाओगे, पस्ताओगे, 27 बार कहा था दो घंटे बा जंगला मिला तब अखिले जी ने कहा कि बीजेपी के लिए काम कर रहे हैं, सकोर्टी मिली तब ही अखिले जी ने कहा, बीजेपी के लिए के लिए काम कर रहे हैं, और जब उन्होंने पार्टी बनाई तो उन्होंने यहीं कहा था कि बीजेपी कही सारे पार्टी बना, यह का बयानता तो जब वो दाग लग जाता है ना जैसे दाग जब किसा कहीं लग जाता तो छूटता नहीं है वो राजनेतिक दाग है वो हमेशा याद आता है अखिले जी को की चाचा कहीं गवड़ा नहीं जाए देखे ये जो चंद्यान ठी की लेंडिंग हो रही है इसके लिए हम देश के बैग्यानिकों को जिन लोगों तो ने अत्क प्रयास करके चन्द्यानथ्री को बनाया उनको हम बधाई देते हैं धन्यवाद देते हैं और इसके लिए हम देश के प्रधानमंत्री मानी नरिद्मोदी जी को भी धन्यवाद देते हैं कि उन्हों उन्हें बैग्यानिकों को कुली छूड़ दी इस काम को करने के लिए ताकि वो कुसल पूर्वक उसकाम को कर सके। इसके लिए प्धानमंत्री जी को भी वधाई। और बैग्यानिकों को भी वधाई और धन्यबाद। देखे अब रूस की चर्चा हम नहीं कर सकते हम भारत की चर्चा करते हैं भारत की रहने वाले हैं भारत की बात बताते हैं देखे ये जो चंद्यान थरी की लेंडिंग हो रही है इसके लिए हम देश के बैग्यानिकों को जिन लोगों ने अतक प्रयास करके चंद्यान थरी को बनाया उनको हम बढ़ाई देते हैं धन्यवाद देते हैं और इसके लिए हम देश के प्रधान मंतरी मानी नरिद मोदी जी को भी धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने बैग्यानिकों को खुली छुट दी इस काम को करने के लिए ताकि वो कुसल पूरवक उस काम को कर सके इसके लिए प्रधान मंत्री जी को भी बधाई और बैग्यानिकों को भी बधाई और धन्यबाद तेकि अब रूस की चर्चा हम नहीं कर सकते हम भारत की चर्चा करते हैं भारत की रहने वाले भारत की बात बताते हैं नहीं बिलकुल सदन के अंदर जब दो घंटे सता बारह मिनट में 27 बाज़ अनों ने कहा तो मैं भी वहीं था चुपाल जी ने बोला मैं आ जाउंगा बीडियो मगा लिजाए भी waste मैं आ जाऊंगा मैं आ जाऊंगा यह बात उनोंने कही है कि इस त्रशा कि आदा कर्भत के अधार बोलता हुं Vin Russo t के आधार पर बोलता हूं हम जूट नहीं बोलते राजनीत में जो कहना होता एदम धाड़त से सामने कह देते हैं हमने एक बयान मानी नेता जी का हमने सुना था हमारे मानी नेता जी लो और एक बयान दिया था कि मैंने मुख्य rhythmic Нेता जी जी को अपने बेटे को बनाया और ये हमारा नहीं हुआ और अपने चाचा को मंत्री पत से हटा दिया ये किसी का नहीं हो सकता है ऐसा मानी मुलाइम सिंग यादव जी ने इस बात को माईक पे बोला है और मुझे तो आश्चर हुआ उस बयान को सुन करके कि पिता जी ने इस कहा कि ये जब हमारा नहीं हुआ अपने चाचा का नहीं हुआ तो ये देश में किसी का नहीं हो सकता है ये बात मानी नेता जी ने बहुत सोच समझ के कही थी कि क्योंकि उनके बयान में बहुत बड़ा दम है उनके बयान को जब हम देखते हैं सुनते हैं तो मुझे भी आश जब लगा? जब लगा? तो वो देश में किसी का नहीं हो सकता है, भरोसा करने लाइक नहीं है। यह माने नेता मुलायम सिंग यादव जी ने कही थे। भविष्य चाए सपा हो, चाए बसपा हो, चाए कांग्रेस हो, अकेले अकेले कोई भविष्य नहीं है। यह पतन की और जा रहे हैं। इत्ते हैं। आपने देखा नहीं विधान सभा के अंदर दो घंटे बारह मिनट में 27 बार। मानी मुख्य मंत्री योगी यादित ना जी ने शुपाल जी से कहा कि जल्दी आ जाओ उधर से इधर। नहीं तो बाद में कुछ नहीं पाओगे पस्ताओगे 27 बार कहा था दो घंटे बारह मिनट में। तो कहीं नहीं कहीं अंदर गुल खिल रहा है तभी नहीं इस बात को जैसे मैं क्यों कहता हूं। कि जब बंगला मिला ताshore जी ने खा कि यह पीकिक कर कर रहे हैं सकोर्टि मिली तब इस ने रिवी जविज़ी के लिए शुपाल जी कर रहे हैं और जब नघुन की घान तो जब दाग लग जाता ना एक इसे डाग जब कुसे कहीं लग जाता तो छुटता नहीं ये उ राजनेतिक highest वह हमेशा याद आता है ऑखेलेश जी को की चाचा कहीं गवड़ा नहीं है